केशव मौर्य जब पहले बोलने के लिए खड़े हुए तो उन्होंने कहा कि मेरे समय में बम्पर जीत हुई थी, लेकिन मैंने उसका श्रेय नहीं लिया, सारा श्रेय सुनील बंसल को जाता। और तालियां बजी खूब। मुख्यमंत्री योगी जी थोड़ा सा वो हुए। और जब स्वतंत्र देव गए तो उनका मैंने जो है इतना तीर मारा और ये किया वो किया और सारा श्रेय मुख्यमंत्री को जाता। वहीं ये लग गया था कि पसंद और नापसंद क्या है। योगी जी कभी भी मौर्य जी को पसंद नहीं करते।
जो बार बार आप ये पूछ रहे हैं कि केशव मौर्य ने ट्वीट किया, उस ट्वीट का मैं कोई मतलब नहीं मानता हूँ। वो एक फ्रस्ट्रेशन में दिया गया ट्वीट है कि सत, संगठन जो है सत्ता से बड़ा होता है।
शायद कभी संगठन में आना ही नहीं चाहते थे। वो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं और डिप्टी चीफ मिनिस्टर की जो हनक होती है और जो पावर है, जो उनके पास मंत्रालय है, है विभाग है, उसको छोड़ करके वो शायद कभी विलिंग नहीं थे।
बुलाया गया, नड्डा साहब के पास ये गए और ये चर्चा पूरी तरीके से थी कि Maurya ji will be the next state chief.
नमस्कार, मैं हूं अभिषेक मिश्रा और आप देख रहे हैं UP Tak. UP Tak में आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के बीजेपी के नए प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त हुए भूपेंद्र चौधरी के बारे में, और इसके साथ ही साथ इस बात पर भी चर्चा करेंगे कि आखिर केशव प्रसाद मौर्य जब ट्वीट करते हैं और बताते हैं कि संगठन सरकार से बड़ा होता है, तो ऐसे में क्या पत्ता कटा है या फिर संभावनाएं यही थी कि भूपेंद्र चौधरी ही प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाएंगे। इस पूरे मामले नियुक्ति को लेकर के हम चर्चा करेंगे और हमारे साथ फिर से जुड़े हैं वरिष्ठ पत्रकारों का एक अच्छा सा पैनल जो कि हमें बताएगा कि आखिर भूपेंद्र चौधरी के नियुक्ति के क्या मायने हैं और केशव प्रसाद मौर्य क्या नजदीक आते आते रह गए या वो रेस में थे ही नहीं। चलिए शुरुआत करेंगे। आज हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकारों में, और सबसे पहले मैं आपका तारुफ करा देता हूं कि हमारे साथ में आज कौन कौन इस चर्चा में जुड़ने वाले हैं। हमारे साथ सबसे पहले बात करने के लिए मौजूद हैं सुरेंद्र दुबे जी, वरिष्ठ पत्रकार हैं, राजनीति पर अपनी नजर रखते हैं। अजय कुमार जी हमारे साथ में, वरिष्ठ पत्रकार हैं, इनसे भी बातचीत होगी। प्रमोद गोस्वामी जी हमारे साथ में हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, लगातार चर्चाओं में हमारे साथ रहते हैं। और हमारे साथ में वीरेंद्र सक्सेना जी भी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, ये भी अपनी राय इस मामले में रखेंगे। तो चलिए बिना वक्त गंवाए शुरुआत करेंगे। सर, सबसे पहले आपसे आज शुरुआत कर लेता हूं। क्या लग रहा है भूपेंद्र चौधरी का उत्तर प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर नियुक्त किया जाना, सबसे पहला रिएक्शन, इसका मायना क्या है?
देखिए, निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश की अगर राजनीति को आप देखें तो वो जातिगत आधार पर है। जितने भी चाहे मंत्रिमंडल का विस्तार हो और चाहे वो अध्यक्ष और मुख्यमंत्री का बनाना हो, वो जातिगत समीकरणों को साधने के लिए सारे राजनीतिक दल अपने जो आ, आ, समाजवादी पार्टी या बसपा तो छोड़ दीजिए, वो चाहे मुख्यमंत्री हों चाहे मंत्री हों, उन सबका समीकरण, जातिगत समीकरण को बैठा के सारी चीज़ें राजनीति करते रहे हैं।
तो जाट नेता हैं, पश्चिम उत्तर प्रदेश से आते हैं, यही काफी है?
मैं वही नहीं, देखिए वही इस बार जो है, चूंकि अगर आप देखें पिछले विधानसभा चुनाव में जो उन्नीस में हुआ, उसमें अखिलेश यादव का और चौधरी अजीत सिंह के बेटे उनका जो गठबंधन राजनीतिक आरएलडी का और सपा का हुआ, उस गठबंधन से वहाँ उन्नीस के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को जो पहला था सत्रह का, उसमें नुकसान हुआ था, जो ये अभी चुनाव हुआ है। तो उसको ध्यान में रखते हुए जो पश्चिम उत्तर प्रदेश के जातिगत समीकरणों को साधने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने वहाँ जाट नेताओं में को ध्यान में रखते हुए उन्होंने चौधरी साहब को अध्यक्ष बना दिया और वहाँ सैनियों की भी संख्या वहाँ ठीक है, इसलिए संगठन मंत्री के रूप में वो धर्मपाल जी को लिया है। तो वो जातिगत समीकरणों को साधने की प्रक्रिया के तहत ही लाया गया है। हाँ, लेकिन एक बात जरूर आपकी थोड़ा सा जो भारतीय जनता पार्टी का है उसमें लगा कि पूर्वांचल और पश्चिम पश्चिम से दोनों हैं, चौधरी साहब भी पश्चिम से हैं और धर्मपाल जी भी पश्चिम से हैं। ये अपने में थोड़ा सा अलग हट के भारतीय जनता पार्टी ने समीकरणों को किस अंदाज में साधा है ये तो वो जाने, लेकिन वरना ये रहा है कि पूरब से एक आ गया, एक पश्चिम से आ गया, या मध्य से आ गया, पूरब से आ गया, पश्चिम से आ गया। ये समीकरण निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी ने लोगों को अलग से, इसीलिए शायद जो मौर्य जी की बात हो रही थी, केशव प्रसाद,
वही मैं सवाल करने वाला था, क्या मौर्य जी पीछे रह गए इसमें?
नहीं, मौर्य जी पीछे नहीं रह गए। शायद वो मैंने कहा ना, उन समीकरणों को भारतीय जनता पार्टी की जो थिंक टैंक था उसने जो भी कुछ सोचा हो या जो भी उसका अपना आकलन रहा हो, जातिगत समीकरणों को ध्यान में रखा गया, वरना उनको बुलाया गया, नड्डा साहब के पास ये गए और ये चर्चा पूरी तरीके से थी कि Maurya ji will be the next state chief, लेकिन बाद में शायद समीकरणों का और उसके पीछे यही था, क्योंकि जब मौर्य जी की चर्चा की बात आई तो उससे पहले धर्मपाल जी पश्चिम उत्तर प्रदेश से उनको संगठन मंत्री के रूप में नियुक्त कर दिया गया था। तो ये समझा जाता था और हम लोग भी समझते थे कि पश्चिमी और पूर्वी उत्तर प्रदेश को साधने के लिए शायद मौर्य जी को उप मुख्यमंत्री पद से हटा के उनको अध्यक्ष, चूंकि उनके पास अनुभव भी है, चुनाव जीता भी चुके हैं, संगठन का भी उनके पास अनुभव है, सरकार का भी अनुभव है, तो शायद वो उपयुक्त व्यक्ति होंगे।
एक ही क्षेत्र से नहीं। बिल्कुल, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और हाँ बदलाव उसमें हुए हैं।
ले, लेकिन ऐसा नहीं हुआ।
सर आपके पास अब मैं आ रहा हूँ, क्या केशव मौर्य ने जो ट्वीट किया था संगठन सरकार से बड़ा होता, ये क्या उल्टा पड़ गया या ये ट्वीट करने का मायना क्या था उस समय?
जी। देखिए, जहाँ तक मैं समझता हूँ, केशव प्रसाद मौर्य शायद कभी संगठन में आना ही नहीं चाहते थे। वो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं और डिप्टी चीफ मिनिस्टर की जो हनक होती है और जो पावर है, जो उनके पास मंत्रालय है, है विभाग है, उसको छोड़ करके वो शायद कभी विलिंग नहीं थे। लेकिन ये उन्होंने बयान दे दिया, किसी कंटेक्स्ट में बयान दिया होगा, लेकिन ये कि मुझे नहीं लगता संगठन वाले ये जरूर इंटरेस्टेड थे कि इनको बनाया जाए। लेकिन बाद में जिस तरह प्रमोद गोस्वामी जी ने कहा कि जब जाति समीकरण देखा गया तो ये सोचा गया कि शायद उनको बनाना यहाँ मुनासिब नहीं होगा और जयंत चौधरी का जो किला है उसको ध्वस्त करने के लिए, उसे तोड़ने के लिए वहाँ
क्या बीजेपी की कमजोर कड़ी है पश्चिमी उत्तर प्रदेश? क्योंकि पिछले चुनाव में हमने देखा था काफी हद तक चुनौती तो दी है पश्चिमी, पूरी तरीके से बाहर तो नहीं हुआ है, काफी सीटें वहां पे, यहाँ कुछ संभल इधर के इलाकों को अगर देख लें तो वहां जरूर अभी दिक्कत है, लेकिन आपको लगता है कि ये जरूरी स्टेप था भूपेंद्र चौधरी को लाना?
नहीं, ये ज़रूरी इसलिए था क्योंकि वो चाहते हैं कि हमेशा पश्चिम जो है इनके साथ रहा है। चौधरी साहब जब थे तब ज़रूर उनको वोट मिलते थे, लेकिन अजीत सिंह के जाने के बाद जो पश्चिम है वो मोस्टली आपने देखा होगा पिछले चुनाव में इनको खूब भर भर के वोट मिले थे। और इधर जब जयंत चौधरी आए और तब से जो है थोड़ा इनका जो है पिछले चुनाव में इनका जो है मामला गड़बड़ हो गया था। तो इन्होंने ये बात ध्यान में रखते हुए ये सोचा कि हमको जो है पश्चिम पे अपना ध्यान देना है और पश्चिम का जो है ध्वस्त, किला ध्वस्त करने के लिए जयंत का उन्होंने ये चाल चली है और मुझे लगता है ये उसमें बहुत सफल होंगे।
बिल्कुल, पश्चिम एक पूरे टारगेट पे है।
हाँ जी।
अजय सर आप बताइए, आप जिस तरीके से हमने पहले भी चर्चा की थी, केशव प्रसाद मौर्य प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं, बड़ा मैंडेट लेके आए थे, सत्रह में तो इतनी सुगबुगाहट थी कि अगले मुख्यमंत्री यही होंगे, लेकिन फिर क्या हुआ पूरी दुनिया ने देखा। क्या ये एक मौका था और अगर प्रदेश की इकाई में केशव मौर्य आते तो वो ज्यादा फलदायी होते या भूपेंद्र चौधरी सही चॉइस है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में अपनी अपनी पसंद सब देखते हैं। जहाँ तक केशव प्रसाद मौर्य का सवाल है, अभी एक कार्यक्रम में हुआ था अटल जी के समय में, उसमें मंच पर अपने संगठन मंत्री भी बैठे थे बंसल जी, उस समय राष्ट्रीय संगठन मंत्री हो चुके थे, दो दिन पहले मुख्यमंत्री भी बैठे थे, स्वतंत्र देव सिंह भी बैठे थे, केशव मौर्य भी बैठे थे। केशव मौर्य जब पहले बोलने के लिए खड़े हुए तो उन्होंने कहा कि मेरे समय में बम्पर जीत हुई थी, लेकिन मैंने उसका श्रेय नहीं लिया, सारा श्रेय सुनील बंसल को जाता। और तालियां बजी खूब। मुख्यमंत्री योगी जी थोड़ा सा वो हुए, और जब स्वतंत्र देव गए तो उनका मैंने जो है इतना तीर मारा और ये किया वो किया और सारा श्रेय मुख्यमंत्री को जाता। वहीं ये लग गया था कि पसंद और नापसंद क्या है। योगी जी कभी भी मौर्य जी को पसंद नहीं करते। अब ऊपर से जब दबाव पड़ा तो विधानसभा में नेता के रूप में उन्होंने केंद्रीय नेतृत्व के हस्तक्षेप से यह किया और स्वतंत्र देव सिंह से वो लिया। निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी में एक व्यक्ति एक पद का है। केशव मौर्य निश्चित रूप से जैसा सुरेंद्र भाई ने कहा वो बनने के लिए तैयार थे ही नहीं। अरे उप मुख्यमंत्री बड़ा नहीं, देखिए उसके उसके पीछे रीजन है, ये करके न बने।
नहीं, ट्वीट तो करते हैं, संगठन सरकार से बड़ा होता है,
कभी कभी ये भी चीज होती है निगेटिविटी कि हम कर रहे हैं तो कहेंगे अच्छा अच्छा ये संगठन में आना चाहता हम नहीं लेंगे।
यानी डैमेज होने से पहले उसका कंट्रोल।
ऑब्वियसली ऑब्वियसली ये होता है, राजनीति में होता है। जिसको मुख्यमंत्री न बनाना होता हम लोग लिख देते हैं ये मुख्यमंत्री बन रहे हैं बन रहे हैं, पर वो नहीं बनते।
नहीं, अभिषेक जी, इसमें एक एक चीज जरूर, जो ये बात कह रहे हैं कि उन्होंने जो ट्वीट किया था उसके पीछे शायद एक ये थी कि उनसे अखबार वालों ने और जो राजनीतिक लोग थे उन लोगों ने कहा कि लगता है कि आपको उप मुख्यमंत्री पद से हटाने की एक ये योजना है, कवायद है।
हाँ हाँ हाँ। हटाने कवायद।
तो उसके काउंटर में उन्होंने कहा कि ये फेस सेविंग कह लीजिए, उसका काउंटर कह लीजिए, उन्होंने ये जताने की कोशिश की कि अध्यक्ष का पद रणनीति के तहत, हाँ, कि ये अध्यक्ष का पद जो है वो मुख्यमंत्री या उप मुख्यमंत्री से कमतर नहीं है।
मतलब ये ट्वीट एक रणनीति के तहत था और उससे अपना काम किया।
अगर चूंकि चर्चा तो थी, तो अगर वो बनाए भी जा रहे हैं तो आप लोग हमको ये कमतर मत हाँ किए, ये इस पद की महत्ता उप मुख्यमंत्री से कम नहीं है।
एक बात ये मैं कहना चाहूंगा,
बेसिक बात ये थी।
हाँ जी जी।
रह गई थी बीच में, देखिए पिछड़ा कार्ड खेला गया, आप ये देखिए दोनों ही पिछड़े हैं, पिछड़े वर्ग में आते हैं।
हम्म, बिल्कुल।
और ये बात पश्चिमी उत्तर प्रदेश में 2014 का जब लोकसभा का चुनाव शुरू हुआ था तो पहला चरण पश्चिमी उत्तर प्रदेश मुजफ्फरनगर का दंगा उस समय हुआ था और उस दंगे में मुसलमान और हिंदू का बढ़कर के हुआ था, हिंदू ज्यादा मारा गया था, जाट मारा गया था, और उस समय अजीत सिंह वहां देखने तक नहीं गए थे,
पश्चिम से शुरू होता है, उसकी एक नाराजगी बढ़ी भी।
उसकी एक नाराजगी जाटों में बढ़ी। इसी तरह जो गुजर था, इनमें एक गुजर है एक जाट है, तो ये दोनों बैकवर्ड हैं। आप ये देखिए, और बैकवर्ड की राजनीति जो है उत्तर प्रदेश में चल रही है, तो अगर खाली जो है केशव मौर्य बना दिए तो एक पिछड़ा का है। यहाँ उत्तर प्रदेश में 116 विधानसभा सीटें पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हैं, और पिछली बार जब इनका मिल करके लड़ा सपा और आरएलडी, बम्पर जीत हुई है उनकी।
मतलब पिछड़ों को यूपी में रहना है तो नजरअंदाज नहीं कर सकते। सुरेंद्र सर आपकी बारी आ गई है, ये बताइए, अब भूपेंद्र चौधरी पंचायती राज मंत्री हैं, आप योगी जी के साथ में काम कर चुके हैं। अभी चर्चा हो रही थी कि केशव प्रसाद मौर्य और उनकी तलखी ना आए, संगठन सरकार वर्सेस ना हो जाए, तो एक अच्छा ऑप्शन है। क्या ये प्लस पॉइंट होगा दोनों की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग योगी जी और भूपेंद्र चौधरी की, या फिर आप स्वतंत्र देव सिंह से अलग कैसे होंगे भूपेंद्र चौधरी उस लिहाज से?
देखिए, जो भूपेंद्र चौधरी को बनाया गया है तो जाहिर है केंद्र की पसंद है और कहीं ना कहीं इनको योगी जी से भी कंसल्ट किया गया होगा, क्योंकि स्वतंत्र देव योगी जी के खास आदमी थे और अगला चुनाव भी जो होगा जाहिर है मुख्यमंत्री के नेतृत्व में यहाँ होगा, तो कहीं कोई गड़बड़ ना हो। जो बार बार आप ये पूछ रहे हैं कि केशव मौर्य ने ट्वीट किया, तो इस ट्वीट का मैं कोई मतलब नहीं मानता हूँ।
जी।
वो एक फ्रस्ट्रेशन में दिया गया ट्वीट है कि सत, संगठन जो है सत्ता से बड़ा होता है। ये वैसे ही है जैसे बाप बेटे से बड़ा होता है, लेकिन सत्ता जिसके हाथ में होती है वो बड़ा होता है। तो तमाम घर में बेटे बड़े होते, तमाम घर में बाप बड़े होते, लेकिन उस वो कोई तुलना नहीं है। भूपेंद्र चौधरी कोई बड़े भारी देश के नेता नहीं है, न पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कोई बड़े नेता नहीं है, कोई बड़े क्रांतिकारी नेता नहीं, कोई किसानों के नेता नहीं, लेकिन पश्चिमी उत्तर प्रदेश से लेके चलना है, क्योंकि एक बात ये समझ में आई, चुनाव की शुरुआत वहाँ से होती है, तो शुरू से जो वातावरण बिल्डअप हो जाता है वो फिर आगे चलते चलते लास्ट तक रहता है। पिछले चुनाव में तो सारी विपरीत परिस्थितियों के भी जाट आट सब भाजपा ने तोड़ ही लिए, कोई चौधरी टिकैत सिंह का वो असर नहीं रहा, तो अब वो नहीं है। लेकिन अगर पहले से जाट हमारे पास है, मुरादाबाद बेल्ट है, उधर धरपाल है, तो अगर ये रहे तो हम देखिए पूरी पॉलिटिक्स आज ओबीसी पर है। हमारे देश के प्रधानमंत्री OBC, it is an accident that our chief minister is not OBC, है ना।
तो सर ये बताइए, जो केशव मौर्य को लेकर के <clears throat> चर्चाएं थी, ट्वीट का आना, उनका रिएक्ट ना करना, लेकिन दिल्ली पहुंचना, मुलाकात करना, उसके बाद वापस आना, वो चुप भी रहे, उन्होंने कोई बयान नहीं दिया, <clears throat> क्या वो रेस में थे भी, या अगर थे तो ये स्थिति बनने की थी बीजेपी में कि वो नहीं है?
मुझे मुझे नहीं लगता कि वो रेस में थे, क्योंकि वो कुर्सी छोड़ेंगे भी नहीं। देखो बुरी तरह से हताश है, और मौर्य मौर्य वोट की का कोई नेता रहा नहीं, ये भी हार गए और स्वामी प्रसाद मौर्य भी हार गए थे।
हारे हुए के बाद
तो ये जो दोनों कहते थे कि हम साहब मौर्याओं के बड़े बड़े नेता हैं, तो दोनों शकल दिखाने लायक नहीं रहेगा। तो अल्टीमेटली ये लोग ये चाहेंगे कि हमारी कुर्सी बनी रहे। और देखिए पद जो है जो है उप मुख्यमंत्री का, भले ही आप पावर ना दें, लेकिन उसकी हनक तो है, वो सिक्योरिटी लेके चलना, ये वो काम होगा नहीं होगा। अच्छा मुख्यमंत्री वगैरह पर अध्यक्ष ही हो जाएंगे तो आपका कौन सा काम हो जाएगा?
मतलब मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री बनना ज्यादा फलदायी है
हाँ हाँ उनके
उनके लिए उनके लिए
कंपैरिजन में उसके।
लिए है।
उनके
हाँ बिल्कुल
हाँ
मन में।
बिल्कुल। सर आखिरी कमेंट लेंगे क्योंकि समय कम हो रहा है। सर आपसे पूछना चाहूंगा, भूपेंद्र चौधरी को कहाँ देखते हैं, संगठन को कहाँ तक ले जाएंगे, कितना अलग आपको लगते हैं आप कंपैरिजन अगर किया जाए, आप लक्ष्मीकांत वाजपेयी, महेंद्र नाथ पांडे और उसके बाद में खुद मौर्य भी रहे, स्वतंत्र देव सिंह, और अब ये कितने अलग होंगे या वैसा ही पैटर्न चलेगा?
देखिए, लक्ष्मीकांत वाजपेयी तो एक पर्सनालिटी थे और उनकी एक पहचान थी पश्चिम में, और उनके लिए जो है लोग चाहते भी, जब उनको हटा दिया, काफ़ी दिन किनारे रहे, तो लोग बहुत ही चाहते थे कि वो किसी तरह जो है मेन स्ट्रीम में आ जाएं। उनके आने पर लोगों को काफ़ी खुशी हुई। बाकी भूपेंद्र सिंह चौधरी का अभी कोई ऐसा इतिहास मुझे नहीं दिखाई दे रहा है कि उन्होंने कोई क्रांति कर दी हो, कोई आंदोलन कर दिया हो, कोई किसी तरह की हड़ताल कर दी हो, या कोई ऐसा सरकार में ऐसा काम कर दिया हो जिससे उनका बड़ा नाम हो। अब वो भविष्य में देखेंगे कि वो क्या कर सकते हैं, कितना ऊंचे जाते हैं।
लेकिन मौर्य की तुलना में आप कहाँ देखते हैं अभी फिलहाल के तौर पर?
देखिए, मौर्य की तुलना में मौर्य और ये दोनों बराबर स्तर पे हैं, क्योंकि मौर्य कभी भी यहाँ बनना नहीं चाहते थे।
नहीं, एक प्रदेश अध्यक्ष के तौर पे उनका कार्यकाल देखा हुआ है और इनसे उम्मीदें होंगी।
हाँ हाँ, तो अब देखिए उनका कार्यकाल देखा हुआ, उनके कार्यकाल में जीत भी हुई थी बीजेपी की, इसलिए कह सकते हैं कि वो शेड बेटर थे इनसे। अब इनका कार्यकाल देखेंगे ये क्या करेंगे तब तुलना हो सकती है। अभी तो तुलना करना मुश्किल है क्योंकि अभी तो इनके काम ही नहीं शुरू हुआ है। जब
सर कहा गया था, सर फाइनल कमेंट की आखिरी आ, जो दौर था अभी चुनाव का, उसमें एक सेविंग फेस थे भूपेंद्र चौधरी। पश्चिमी उत्तर प्रदेश की 25 सीटें होंगी अभी लोकसभा चुनाव में, तो आपको लगता है कि वही सेविंग ग्रेस का काम भूपेंद्र चौधरी सक्सेसफुली कर पाएंगे? मौर्य की से फिर अगर तुलना करें, उनका जो रिजल्ट था।
देखिए, जहाँ तक मेरा अपना निजी तौर पर मानना है कि भारतीय जनता पार्टी जो संगठनात्मक ढांचा लेके कैडर बेस्ड पार्टी है, उसमें अध्यक्ष अगर हम होंगे और पार्टी जीतेगी तो श्रेय हमें चला जाएगा। तो इसलिए चाहे आप मौर्य जी को ले लीजिए, मौर्य जी का पूरे उत्तर प्रदेश में क्या जातिगत समीकरण थे, स्वतंत्र देव सिंह जी के क्या जातिगत समीकरण है, कुर्मी नहीं, मैं दूसरी बात, इसमें स्वतंत्र देव जी का कौन सा ऐसा काम रहा है कि स्वतंत्र देव जी ने एक ये बड़ी उपलब्धि की थी जिसके नाम से जाने जाते हैं।
नहीं, लेकिन कहा जाता है स्वतंत्र देव सिंह
मौर्य जी ने क्या काम किया था कि इसकी वजह से जाने जाते हैं।
नहीं, चुनाव के नतीजों का ही दारोमदार है
नहीं, वही मैं नहीं नहीं मैं दूसरी बात कहना चाहता हूँ। भूपेंद्र चौधरी भी जो आए हैं, इसमें पूरा संगठन काम करता है, संघ काम करता है, उसके पूरे लोग काम करते हैं। ये एक क्या टिकट बंटवारा खाली स्वतंत्र देव जी करें किया था उन्होंने, या मौर्य जी ने किया था, या ये करेंगे, वो सारी चीजें दिल्ली से तय होंगी। ये तो उनको एक जातिगत संदेश देने के लिए एक बैठा दिया गया कि ये कि देखिए हम आपके समुदाय का व्यक्ति क्या हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है।
कि एक पावर में व्यक्ति
बाकी जो टिकट बंटने हो और चाहे वो और काम हो, वो सब दिल्ली के निर्देशों से, दिल्ली की रणनीति से, दिल्ली के वही मैं वो सारी चीजें उसी हिसाब से होती।
जैसे अभी नियुक्ति दिल्ली से आई है वैसे आगे रहेगा।
तो भारतीय जनता पार्टी में इस आधार पर मेरी समझ में आकलन के साथ ये मतलब बड़े भारी योद्धा थे, ये तलवार भी चला लेते थे, बंदूक भी, एसएलआर भी चला लेते थे, तो ऐसा तो है नहीं कोई नहीं चला पाता था, चलाने वाले तो दिल्ली में बैठे हैं। यहाँ तो खाली जो है उनको दे दिया गया कि आप ए के फोर्टी सेवन चलाइए, उन्होंने वो चला दी, उन्होंने कहा टिकट आप बांटेंगे तो
बिल्कुल सर, अजय सर, इससे थोड़ा सा इतर मैं ये पूछना चाहता हूँ, आप स्वतंत्र देव सिंह कहते थे कि वो योगी जी की लाइन को ही बढ़ाते नहीं थे, वहीं तक रहते थे। ये भूपेंद्र चौधरी जो आए हैं, हालांकि इनका सामंजस्य अच्छा है, ये उनकी लाइन को आगे बढ़ाएंगे या ये भी वहीं रहेंगे?
देखिए, ये तो आने वाला समय बताएगा, लेकिन मैं एक बात कहता हूँ, किसी भी प्रदेश अध्यक्ष की अब ये हैसियत नहीं है कि किसी अपने को टिकट दिला दे। ये मैं आप मान के, यही सुनील बंसल थे, वो जिसको चाह रहे थे टिकट दिला देते थे, लेकिन स्वतंत्र देव सिंह एक टिकट अपनी मनमर्जी से नहीं दिला पाए।
ये परिस्थितियां अभी भी रहेंगी,
हाँ, अभी भी रहेंगे, निश्चित रूप से रहेंगे। देखिए, चलेगा तो कार्यकर्ताओं की नहीं चल रही है, एक ये इवेंट्स मैनेजर्स जो हैं, जो इवेंट्स करने वाले लोग भाजपा ने हायर कर रखे हैं, जो गली गली जा करके मोटरसाइकिल से पाँच हजार रुपए रोज मिलता है उनको, पन्ना प्रमुख बने हुए हैं, उन पर निर्भर करता है।
वो तय करेंगे, पन्ना प्रभु बने।
अब भारतीय जनता पार्टी के लैया चना खा करके गली गली जाने, अम्मा वोट डारे चलो, वो नहीं, बहुत कुछ बदल चुका।
बहुत कुछ बदल चुका है। सर आखिरी कमेंट, जिस तरीके से नियुक्ति हो गई है और अब साफ हो चुका है और केशव मौर्य तो सरकार में ही रहेंगे, इनकी नियुक्ति के बाद में क्या कुछ बदलाव देखेंगे या संगठन वैसे ही चलेगा जैसा चलता है?
देखिए, मैं अभी भूपेंद्र चौधरी की बात हो रही थी, आपको बता रहे कि कुछ इलाकों में पश्चिमी उधर से इधर मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश तक यादव और कुर्मियों को भी चौधरी लिखा जाता है, उनके सरनेम चौधरी लिखे जाते हैं। वो चौधरी का मतलब होता है चौधराहट जिसकी चल रही इलाके में, तो तमाम यादव चौधरी लिखते हैं।
सभी चौधरी बने हुए हैं।
हाँ, और तमाम कुर्मी चौधरी लिखते हैं। तो उनको एक मैसेज, और मैसेज ये है कि हम बैकवर्ड पॉलिटिक्स पर थे, बैकवर्ड पॉलिटिक्स पर रहेंगे। यादवों पर एक तरफा चूंकि कब्जा सपा का भी बना हुआ सारी परिस्थितियों के बावजूद, इसीलिए बड़ी चर्चा थी कि ब्राह्मण बना देंगे और फलाना बना देंगे। बीजेपी के हाईकमान ने तय किया कि नहीं, कोई एक्सपेरिमेंट हम नहीं करेंगे। जो टेस्टेड हमारा एक्सपेरिमेंट रहा है कि अदर देन यादव जो बैकवर्ड है वही हमको वोट दिलाएगा, उसी पर वो रहे। बाकी भूपेंद्र चौधरी कोई बड़ा भारी नाम नहीं है, ना उनका कोई काम है। हम खुद 40-50 साल से पत्रकार हैं, मैंने उनका कोई ऐसा कारनामा आज तक नहीं सुना है
हाँ में हाँ मिलाना है, हाँ में हाँ मिलाना,
मतलब जिस तय हो गया कि संगठन बढ़ा है और जो ऊपर तय हो रहा है वही हो रहा है।
जिससे पता चल बा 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 हाँ बा।
हाँ,
ऊपर सही हो रहा है।
तो इस मामले में ठीक कहा कैसे बोले कि संगठन बड़ा।
ट्वीट भले ही किसी किसी और आशय से किया हो, यहाँ सही बैठा।
हाँ, अब संगठन, हाँ, संगठन नड्डा ने कर दिया, संगठन में बंसल ने कर दिया, लेकिन संगठन माने भूपेंद्र चौधरी नहीं है, दैट इज नेशनल संगठन।
बिल्कुल साफ तौर पर इस ट्वीट को लेकर के काफी सियासत भी हुई। माना जा रहा था कि क्या रेस में है केशव प्रसाद मौर्य या एक तरीके से एक तीर से दो निशाने देने का काम कर रहे थे। अगर आ जाते तो वाहवाही होती, लेकिन नहीं आए तो क्यों नहीं आए उसका भी एक रीजन था। लेकिन भूपेंद्र चौधरी अब उत्तर प्रदेश के नए प्रदेश अध्यक्ष होंगे भारतीय जनता पार्टी के, और 2024 की लड़ाई में ये समीकरण बीजेपी को कितना फलदायी होगा ये तो नतीजे बताएंगे, लेकिन साफ है कि कहीं ना कहीं जातिगत राजनीति और सीधे तौर पर एक बैलेंस ऑफ पावर और बैलेंस ऑफ एक्ट को बनाते हुए कहीं ना कहीं नियुक्ति नजर आती है, जिसमें भूपेंद्र चौधरी अब पश्चिमी उत्तर प्रदेश से एक और बड़े नेता के तौर पर प्रदेश अध्यक्ष के पद पर बैठने जा रहे हैं। लखनऊ से कैमरामैन संदीप के साथ अभिषेक मिश्रा, UP Tak.